sam manekshaw की जीवनी के बारे में, sam manekshaw के जीवन के बारे में थोड़ा समझेंगे, क्या कुछ ये शख्सियत थे। तो अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि sam bahadur नाम से एक विक्की कौशल की एक मूवी का आपने ट्रेलर या टीजर जरूर देखा होगा, ठीक है। और मैं इस बात की आपको पूरी निश्चितता देता हूँ, गारंटी देता हूँ कि ये जो मूवी है ये ब्लॉकबस्टर जाने वाली है, ठीक है। तो जानते हैं sam bahadur एक्चुअली में थे कौन? तो देखिए sam bahadur, इनको sam manekshaw के नाम से जाना जाता है। इनका ये sam manekshaw जो है ये इनका पूरा नाम नहीं है, सैम इनका फर्स्ट नेम है और मानेकशा इनका सर नेम है। तो देखिए ये पहले फर्स्ट इंडियन फील्ड मार्शल थे, पहले इंडियन फील्ड मार्शल, है ना। तो अगर कभी भी कोई क्वेश्चन आता है कि भारत के पहले फील्ड मार्शल कौन थे, तो sam bahadur manekshaw, ठीक है, sam manekshaw भी बोलते हैं। अब अगर पूरे नाम की बात करें तो पूरा नाम देखिए इनका था सैम होरमुसजी प्रेमजी जमशेदजी मानेकशा। सैम होरमुसजी प्रेमजी जमशेदजी मानेकशा इनका पूरा नाम था। अब इनके निकनेम की बात करी जाए तो निकनेम था इनका sam bahadur, sam bahadur इनका निकनेम है। अब देखिए ये 1971 में जो इंडियन पाकिस्तान वार हुआ है, इंडो पाक वार हुआ है 1971 में, जिसके फलस्वरूप बांग्लादेश एक नई कंट्री बन के उभरा था। तो उस युद्ध में ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, COAS बोलते, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ठीक है। तो sam manekshaw की 1971 की लड़ाई में बहुत बड़ी भूमिका रही है, ठीक है। तो हालांकि इस लड़ाई में जीत इंडिया की ही हुई, लेकिन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उस समय कौन थे? उस समय चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे सैम होरमुसजी प्रेमजी जमशेदजी मानेकशा, यानी कि sam manekshaw ही उस समय चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे। अब इनके बचपन के बारे में थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं। तो देखिए जो ये sam manekshaw है या sam bahadur जी जो हैं, ये पंजाब के अमृतसर के रहने वाले थे और इनका जन्म पंजाब के अमृतसर में 3 अप्रैल 1914 को हुआ, यानी कि जिस समय पहला विश्व युद्ध चल रहा था उस समय ये जन्म इनका हुआ था। अब अगर बात करें इनके फादर की, तो देखिए इनके पिताजी का नाम था होर्मिज मानेकशा। होर्मिज मानेकशा इनके पिताजी का नाम था। इनकी मदर का नाम था हिलानी मेहता, हिला इनको मदर को बोलते हैं, ठीक है। हिलानी मेहता इनकी मदर का नाम था। दोनों जो इनका रिलीजन था फादर और का और मदर का, तो ये पारसी थे, पर्शियन थे, इनके पर्शियन रिलीजन को फॉलो करते थे। और sam manekshaw जो था, sam manekshaw जी जो थे, उनके टोटल 5 सिबलिंग्स और थे, यानी कि टोटल चिल्ड्रन इनके मदर फादर को 6 चिल्ड्रन थे, जिनमें से 5th number के बच्चे थे, 5वें नंबर के चाइल्ड थे sam manekshaw. अब देखिए इनके बाकी सभी सिबलिंग्स के बारे में बात करें तो इनके बड़े ब्रदर थे फाली, शीला एक सिस्टर थी, जैन एक ब्रदर थे, शेरू सिस्टर थी, सैम ये खुद थे 5th number के सैम, और जैमी जो थी वो एक यंगर सिस्टर थी। यानी कि इनसे बड़े चार भाई बहन इनसे बड़े थे, जिनमें से 2 भाई थे और 2 बहनें थी और एक बहन इनसे छोटी थी। अब इनके जो बड़े भाई थे फैली, ये इंजीनियर थे, जैन ये भी पेशे से इंजीनियर थे, जो शीला है वो टीचर बनी और शेरू जो है ये भी टीचर बना, जबकि sam manekshaw जो थे उन्होंने इंडियन आर्मी को ज्वाइन किया। किस तरीके से ज्वाइन किया ये भी मैं आपको आगे बता दूंगा। अब देखिए जैमी जो थी, जैमी ये एक्चुअली जैमी ने इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन किया था और इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन करने के बाद इन्होंने जब ये रिटायर हुई तो as air vice marshal ये रिटायर हुई है, ठीक है। AVM बोला जाता है, एयरफोर्स का ऑफिसर रैंक है, हाईएस्ट ऑफिसर रैंक है एयर वॉइस मार्शल। तो हाईएस्ट नहीं है, air vice marshal is not highest but equivalent to major general in Indian army, यानी कि इंडियन आर्मी में जो मेजर जनरल की रैंक है उसके इक्विवेलेंट है एयर वॉइस मार्शल। अब he was mischievous and highly spirited, काफ़ी मतलब ऊर्जावान थे और काफ़ी शरारती थे बचपन से ही। और इनका जो एम था बचपन में, इनका बचपन से इनका सपना था डॉक्टर बनना। बट ये लंदन जाना चाह रहे थे, बट इनके पिताजी ने बोला कि आपकी उम्र जो है अभी काफ़ी कम है, आप लंदन जाने के लिए, विदेश जाने के लिए आप अभी इतने यंग हुए नहीं हो, आप अभी काफ़ी यंग हो, ज़्यादा इतना आपको एक्सपीरियंस है नहीं, तो इनको लंदन जाने नहीं दिया। तो नहीं जाने दिया तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने हिंदू सभा कॉलेज ज्वाइन किया, जो कि अमृतसर में ही, पंजाब में हिंदू सभा कॉलेज, जिसको आज के टाइम में हिंदू कॉलेज के नाम से जाना जाता है। तो 1932 में यानी कि 1932 में इन्होंने थर्ड डिवीजन से अपनी ग्रेजुएशन पास की। अब 1932 में ही जो इन्होंने इंडियन मिलिट्री एकेडमी के लिए एनरोल किया, फॉर्म डाला इंडियन मिलिट्री एकेडमी का, जो उसका एंट्रेंस हुआ वो उन्होंने दिल्ली जाकर एंट्रेंस भी दिया और टोटल 15 कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे, उनमें से इनका 6th rank था, ठीक है। तो ये इस तरीके से इंडियन आर्मी में इन्होंने अपनी एंट्री की। अब इसके बाद क्या है, इसके बाद देखिए इनको भारत सरकार की तरफ से पद्म भूषण मिल चुका है, पद्म विभूषण मिल चुका है। पद्म विभूषण जो है आपको पता है कि इंडिया का सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, जबकि भारत रत्न जो है वो पहला सबसे मतलब फर्स्ट हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। भारत रत्न, दूसरा पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण, फिर पद्मश्री। तो अब इंडियन आर्मी की बात की जाए तो इन्होंने ईस्टर्न आर्मी में काफ़ी काम किया, वेस्टर्न आर्मी में काम किया, कमांड्स की अगर बात की जाए तो, और फोर्थ कोप से ये जुड़े रहे, 26 इन्फेंट्री बटालियन डिवीजन से जुड़े रहे और इन्होंने गोरखा राइफल्स के साथ भी इन्होंने काम किया और जो गोरखा राइफल्स होते हैं उनके साथ भी इन्होंने काम किया, ठीक है, यानी कि गोरखा रेजिमेंट के भी ये हिस्से रहे हैं। और फाइनली इन्होंने 27 जून 2008 को अपने शरीर को त्याग दिया, यानी कि हम बोल सकते हैं कि इनकी 27 जून 2008 को हमने देश के महान सपूत को खो दिया। और इनके बारे में एक आपने एक डायलॉग सुना होगा, तो देखिए डायलॉग किस तरीके से, ये डायलॉग है इंडियन आर्मी की जो एक रेजिमेंट होती है गोरखा रेजिमेंट, उसके लिए फेमस डायलॉग है। तो आपने ये डायलॉग किस तरीके से, अगर कोई बोल रहा है ना कि मेरे को मौत से डर नहीं लगता, अगर कोई इंसान बोल रहा है कि मेरे को मौत से डर नहीं लगता, तो या तो वो झूठ बोल रहा है या फिर वो गोरखा है। तो देखिए इस तरीके की इनके अंदर डेडिकेशन थी काम को लेकर और काफ़ी अहम भूमिका निभाई इन्होंने 1971 के जो इंडो पाक वार हुआ था उसमें, और बांग्लादेश इस तरीके से नई कंट्री बना था। तो ये इनका जीवन परिचय था, मैं आपको एक बार समराइज करा दे रहा हूँ, थोड़ा फास्टली मैं कराऊंगा, उम्मीद यही रहेगी कि आपको समझ आया होगा। तो देखिए sam manekshaw जी जो थे भारत के पहले फील्ड मार्शल थे, ठीक है। इनका पूरा नाम था सैम होरमुस जी फ्रेमजी जमशेदजी मानेकशा, निकनेम में इनका sam bahadur बोलते हैं, ठीक है। अभी आप जो मूवी आ रही है विक्की कौशल की जो मूवी आ रही है, I think दिसंबर में वो रिलीज होने वाली है, तो वो देखिएगा आप, उसमें उसका नाम ही sam bahadur है। अभी 1971 का जो युद्ध हुआ, इंडिया पाकिस्तान युद्ध हुआ, उसमें इन्होंने COS की भूमिका निभाई, यानी कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे उसमें ये। इनका जन्म अमृतसर पंजाब में हुआ 3 अप्रैल 1914 को। इनके फादर का नाम था होरमिज मानेकशा, मदर का नाम था हीला। दोनों जो रिलीजन फॉलो करते थे वो था पारसी रिलीजन। और इनके 5 भाई बहन ये थे, इनको मिलाकर 6 चिल्ड्रन टोटल थे। फाली जो कि पेशे से इंजीनियर था, जैन पेशे से इंजीनियर था, शीला टीचर थी, सेरू टीचर था। सैम जो थे यानी कि sam manekshaw जी जो थे, इन्होंने इंडियन आर्मी को ज्वाइन किया 1932 में, और जैमी जो थी इंडियन एयरफोर्स को ज्वाइन किया और एज ए AVM ये रिटायर हुई। अब ये बचपन से काफ़ी मिस्चीवियस से शरारती थे, लेकिन जिज्ञासु थे, ये चीज़ों को जानने की इनकी इच्छुकता हमेशा रही और ये डॉक्टर बनना चाहते थे बट डॉक्टर बन नहीं पाए। इनको फादर ने इनको फर्दर आगे प्रोसीड नहीं करने दिया क्योंकि ये इंग्लैंड जाना चाह रहे थे, लंदन जाना चाह रहे थे। तो इन्होंने हिंदू कॉलेज जो है पंजाब में अमृतसर में, उसमें इन्होंने ज्वाइनिंग किया और 1932 में थर्ड डिवीजन से इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन पास की। इसके बाद इन्होंने 1932 में ही इंडियन मिलिट्री अकेडमी के लिए फॉर्म डाला, IMA के फॉर्म डाला और इनका सिलेक्शन हुआ। टोटल 15 कैंडिडेट सेलेक्ट हुए थे, जिसमें से इनका 6th rank था। इन्हें पद्म भूषण, पद्म विभूषण से नवाजा जा चुका है। और इंडियन आर्मी के जो अलग अलग सेना मेडल्स होते हैं उनका तो कहना ही क्या है, वो तो उनकी अपनी एक अलग ही छवि है इंडियन आर्मी के लिए तो। और ईस्टर्न कमांड में, वेस्टर्न कमांड में इन्होंने मुख्य तौर पर मुख्य भूमिका निभाई है और बाकी गोरखा रेजिमेंट से भी ये जुड़े। और 27 जून 2008 को इन्होंने अपने शरीर को त्याग दिया, इनकी डेथ हो गई। तो उम्मीद यही करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।